घारी घाट बिसुही नदी के तट के करीब शमशान घाट के पास बाबा गब्बर दास जो दुर्गा मंदिर के पुजारी हैं, ये पीपल के पौधा का रोपण कर रहे हैं इस समय। और ये काफ़ी यहाँ झाल झंकार है, इस झाल झंकार में इस पौधे को लगा रहे हैं। सामने शमशान घाट है और इस शमशान घाट के जगह को इन्होंने चॉइस किया है। ये बता रहे हैं कि पर्यावरण को शुद्ध रखता है ये पीपल का पौधा। इस नाते हम इसको इससे पहले भी लगाए हैं कई पौधे और यहाँ आज इस झाल झंकार में भी इस पौधे को मैं लगा रहा हूँ। तो अभी हम बाबा गब्बर दास से भी कुछ जानना चाहेंगे। बाबा गब्बर दास जी।
सर जी ऐसा है कि पीपल के वृक्ष को हमने इसलिए पसंद किया है कि इससे ऑक्सीजन ज़्यादा मिलता है और उसके बाद पर्यावरण जो है वो सुरक्षित रहती है। साथ ही साथ यहाँ पे कई मेला वगैरह लगते हैं, श्मशान घाट है ही, यहाँ पे लोग हरदम आते जाते रहते हैं, उनका छाया का व्यवस्था नहीं, इसलिए छाया मिले उनको आराम मिलेगा, यही सोचकर हम लगा रहे हैं इसको।
अच्छा, इससे पहले भी कोई पौधा लगाए हैं आप?
हाँ, इसके पहले भी हमने और कुछ बड़े हो गए हैं वो, एक बट वृक्ष है, एक पीपल का वृक्ष है, एक पाकड़ का वृक्ष है, वो पास ही में लगा हुआ है, वो अब कुछ दिन में मतलब छाया देने लगेंगे और बढ़िया।
अच्छा, तो आप इतना झाल झंकार जैसा कि यहाँ काफ़ी कुछ का पौधा लगा हुआ है और इसके बीज को आपने चॉइस किया तो ऐसा क्यों?
इसको इसलिए मैंने इसको चॉइस किया कि यहाँ पे जैसे छुट्टा जानवर लोग हैं तो इसको देख नहीं पाएंगे, अभी बच्चा है, अब इसके बाद कल परसों में इसको मतलब बांस लगा देंगे चारों तरफ, उससे हाँ सुरक्षित कर देंगे।
अच्छा, बांस लगा के इसको सुरक्षित कर देंगे।
इसलिए मैंने इसी जगह को चुना कि मतलब ये झाड़ झंगाड़ इसमें छुट्टा जानवर नहीं आ पाएंगे, बकरी है, भैंस है और ये जो क्या नाम गाय वगैरह हैं तमाम इधर।
अच्छा, इस बीच में नहीं आ पाएंगे तब तक पौधा बड़ा हो जाएगा।
हाँ हाँ, तब तक बड़ा हो जाएगा ये।
अच्छा, तो ये ये बाबा गब्बर दास जी हैं जो दुर्गा मंदिर के पुजारी हैं। बभनान गौरा चौकी मार्ग पर दुर्गा मंदिर बना हुआ है बिसुही नदी के करीब में। और ये बिसुही नदी के करीब जो शमशान घाट है वहाँ ये पीपल का के पौधे का रोपण कर रहे हैं। जैसा कि इन्होंने बताया, ये चूँकि ऑक्सीजन इसे पब्लिक को ज़्यादा मिलता है। यहाँ शमशान घाट पे अक्सर लोग आया करते हैं, यहाँ मेला भी लगता है। इसी सारे उद्देश्य को देख करके ये जो है समाज सेवा के रूप में ये पीपल का पौधा लगा रहे हैं। कुछ लोग और यहाँ उपस्थित हैं, थोड़ा इनसे भी हम जानना चाहेंगे। भाई साहब, क्या नाम है आपका?
राम गुप्ता।
राम गुप्ता जी, कहाँ के रहने वाले हो?
बस घारीघाट के।
घारी घाट के ही हो। आपका क्या नाम है?
हमारा नाम है मंतराम गोस्वामी।
आप तो पूर्व बीडीसी भी रहे हैं यहाँ घारी घाट से। अच्छा, आपका भाई साहब क्या नाम है?
राजकुमार।
आपका भाई साहब क्या नाम है?
जी संतोष गुप्ता।
संतोष गुप्ता जी, आपका क्या नाम है?
अजय यादव।
अच्छा, तो आप सभी लोग यहाँ आए, ये पौधा लग रहा है, कैसा लग रहा है आप लोगों को?
बहुत अच्छा लग रहा है।
बहुत अच्छा लगा ना? बाबा जी बहुत बढ़िया काम कर रहे हैं ना? अच्छा, जैसा कि देखें अभी बाबा जी ये पौधा लगाए हैं और पूरे झाल में लगाए हैं, काफ़ी यहाँ एकदम झाल है और उसके बीच में ये पौधा लगा रहे हैं। इससे पहले भी कई पौधा ये लगाए हैं। ये घारी घाट बिसुही नदी के तट के करीब बभनान गौरा चौकी मार्ग पर दुर्गा मंदिर है, उसी के पुजारी हैं ये। और शमशान घाट जो जैसा कि सामने दिखाई पड़ रहा है, उसी के पास ये जो है पीपल के पौधे का रोपण कर रहे हैं, जैसा कि वीडियो में दिखाई भी पड़ रहा है। ये घारी घाट बिसुही नदी के तट के पास बना हुआ शमशान घाट, जैसा कि वीडियो में दिखाई पड़ रहा है, आगे समय माँ का स्थान है। इसे दूरी पर जैसे कि देखें वहाँ समय माँ का स्थान है, बूढ़ी समय माँ का स्थान है। ये घारी घाट बिसुही नदी यहाँ करीब में ही है और यहीं ये शमशान घाट बना हुआ है, जैसा कि यही वीडियो में आप देख रहे हैं। यहाँ साल में कई मेले लगते हैं। यहाँ का दुर्गा मेला जो है दशहरा का बहुत ही प्रसिद्ध है। इसलिए आप देख रहे हैं यह स्थान काफ़ी अभी रमणीक दिखाई पड़ रहा है। और यहाँ ही आज बाबा गब्बर दास एक वृक्ष का, पीपल के वृक्ष का रोपण किए हैं, पर्यावरण की शुद्धता को ध्यान में रखते हुए।